हेई फ्रेंड वेलकम बेक टो मोई चानल सिंप्ली दीपर स्लैप स्टाइल सु फ्रेंड अज का टाइटेल देखके आप लोगों को तो पता चले गया होगा कि मैं कौन से टॉपिक के ओपर वीडियो बना जो बालों का गिरना है उसको कैसे रोक सकते तो फ्रेंड में पहले त हमारा जो यारफॉल है वो बन नहीं होती है तो फर्स्ट जो होती है ना हम लोग ऐसे मोबाइल पर वीडियो देखके कुछ डियाइवाइ तरीका अपना लेते हैं उसके उपर कुछ पहले से मतलब वीडियो में जो दिखाया गया है हम लोग बस वही देखके उसको ट्राइ करना स्टार कर देते हैं अपको सोच शेयर कर रहे है जो लोग को खुद के ऊपर ट्राइ करके फिर आपके साथ शेयर कर रहे है तो हीी डियाइवाइ आपको खुद के ऊपर भी अजमाना चाहिए। ऐसा नहीं bet करें कि जो लोग में जो इसे ही DP करके कि दृखा कर आप लोगों को बोले है कि हमारे जना सपस الق कर बाल के लिए इसा बाल का अपका बाल जाहिए चैनि ठीज़ हूँ में में इसके लिए एक बात बहुत ज़रती थी मतलब कि मुझे कॉंबिंग करने का मन ही करता था इतना ज़रती थी तो उसके बाद जो है ज़रना बंढ नहीं हुआ था फ्रेंड मैंने बौछ कुछ ट्राई करके खुद के उपर बहुत कुछ अजमाया फिर मैंने देखा थोड़ा थोड़ा करके जो है प जब मेरा बाल जड़ता है ना मेरा क्या हम सबी को मतलब बाल को पंबिंग करने का मन ही नहीं करते हैं जैसे कि बाल के उपर से हमारा मन ही उठ जाता है लगता है कि चलो इसको काटी देते हैं तो फ्रेंट जैसे कि मेरा बाल आपको दिख रही है कि शौट है क्योंकि मुझे प शुषिप्स आपको बुल रही है आपके खुद के बालव में भी इसको ट्राय कर सकते हो और इसको देख सकते हैं? So friends, रात को हम लोग सभी हियर पे ओईल लगाते ही तो रात को अब जब हियर पे ओईल लगाते हो ना तो उसको कोकोनाट ओईल जो होता है ना वोही लगाया कीजिए योगि उसमें हम कुछ मिक्स्ट करके फिर लगाईए मेरे पास अभी कुछ नहीं था तो बस मेरे पास अलवेडा जेल था तो मैंने अलवेडा जेल उसके साथ मिक्स्ट करके लगा रही हो आपके पास अगर आमला है तो आप उसका जूस डाल सकते हो या फिर आपके पास अगर अनियन है आप उसका भी जूस डाल सकते हो तो मेरा जो hair है वो short है इसके लिए बस मैं हाथ पे दोनों को mix करके फिर लगा रही हूँ आपका hair अगर long है तो आप एक कटोड़ी में oil और कोई भी juice हो या फिर jail हो आप उसको mix करके फिर लगाईए धीरे-धीरे करके तो मैंने देखिए पहले दोनों part कर लिया hair का तो एक side पे में लगा रहूँगी फिर मैं दूसरी side पे लगाऊँगी ऐसे ही मैं धीरे-धीरे करके लगा लूँगी ते oil को मैं ज्यादातार oil जो है ना उसको hair पे लगाने की कोशिश करूँगी और एकदम हलका करके मैं scalp लगा बहुत ज़्यादा बाल एक साथ निकालाते है तो इसके लिए बस हातों से ही इसको अच्छे से combing कर लिजिए क्योंकि रात की टाइम है कोई दिखने तो नहीं आ रहा है ना कैसा लग रहा है या क्या तो आप हातों से ही थोड़ा बहुत इसको combing कर लिजिए तो उसके बांद लेजिए पर ज्यादा टाइट करके नहीं थोड़ा लूस करके इसको बांद कीजिए और रात को आप जब सोती हो ना तो वह जो पीलो रहते ना उसको कटन अगर कटन का हो तो और भी अच्छा होती है तो आप कटन का जो पीलो कवर होते हैं उसमें ही सोया कीजिए क्या होता है कि आपका बाल जो है ना वह एकदम सेट रहते हैं और अच्छे रहते हैं और सुबह जब बस हम लोग शैंपू करते हैं तो आमें क्या करना चाहिए बस आप सेकिंड पट पर देख लीजिए तो सुबह हम जब हीर को वश करते हैं तब आप एक मग ले दीजिए आप शैंपू को डायरेक्टली आपका हीर पर नहीं लगाई है तो मॉग में देखिए बस मैंने पानी लिया और उसमें शक्कर डाल दिया आपके पास आप इसमें जूस भी डाल सकते हो आमले का जूस भी आप इसमें डाल सकते हो तो बस मैंने ट्रेस में शैंपू यूस कर सकते हो इसके बाद जब हैर वश करके आते हैं तो एक तावल से रेप कर लीजिए उसको ज्यादा हेबी मत लेजिए इसे क्या होते है कि आपका बाल अगर छोटा है तो फिर बाल बहुत निकाल के आ जाते हैं टावल में तो टावल को आप सौफ्टी रखा कीजिए और एकदम हलका रखा कीजिए अगर आपका लॉंग हीर है तो आप थोड़ा बहुत आपके बाल के अनुसार टावल यूज़ कर सकते तो बस मैंने देखिए इधर जो है बाल मेरा थोड़ा बहुत करते हैं अगर आप जॉप करते हैं आपको बाहर जाना है तो ही आप कउमram किजिए आप जब क한वी करोंगे तो वह जो कौम है ऊसको बड़े वाला जो कम मिलता है ुससे क्या किई क्या होता ही उससे अच्छे से बाल सेट भी हो जात immigrants का चांसने रहते क्युंकि बाल जब ग इतना बड़ा स्पा या फिर होम मेट तरीका भी जाधा तर नहीं अपनाती हूँ मैं जितना मुझे लगती है कि ये मेरे बालों के लिए काफी है सिंपल है बस में वही तरीका अपनाती हूँ या फिर लॉंग है तो आहाम लोगों के एक चीज़ बहुत जाधा ध्यान में क्योंकि बालों अगर आपके हीट के उपड़ इतना जादा स्वेट होगी तो आपके जो स्कैल फिना वो एक्तम सॉफ्ट हो जाएगा और बाल डीनने का चांस या फिर ड्रेंडू का चांस बहुत जाधा हो जाती है इसके लिए बस अपको अपको ध्यान डखना चाहिए कि अपको पीना चाहिए या फिर खाना चाहिए जिस आपका बॉड़ी टेमपरिचर कूल रहे आपके बॉड़ में इतना ज्यादा पसिना ना आए इसा कुछ हाप लोगों को पीना चाहिए और एक बात पस फ्रेंड मैं आपको बोलना चाहते हूं मैं कोई प्रफिशेनल ब्य के वीडियो पॉप लाइफ फिर मिलती हूं मेरे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाई टेक क्यार स्यू सून और लव यू अल